C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा आठ की हिंदी की पाठ्यपुस्तक Bharat ki Khoj का ध्वनि पाठ। पृष्ठ संख्या 123। शब्दार्थ एवं टिप्पणी। सहचर यानी साथ चलने या रहने वाला, साथी, अनुचर या सेवक। दुरभिसंधि बुरे उद्देश्य से की गई गुप्त मंत्रणा या कुचक्र। गेटे विश्वविख्यात जर्मन कवि, उपन्यासकार, नाटककार, दार्शनिक एवं कूटनीतिज्ञ। अभिभूत वश में किया हुआ, आक्रांत, पीड़ित या पराजित। यंत्रणा यानी यातना, पीड़ा, क्लेश। हैरत अंगेज यानी विस्मयजनक या विस्मयकारी। दंत कथा अर्थात किंवदंती या जनश्रुति। मिथक अर्थात प्राचीन पुरा कथाओं का तत्व जो नवीन स्थितियों में नए अर्थ का वहन करे। भग्नावशेष यानी खंडहर। भित्ति चित्र यानी दीवार पर बना हुआ चित्र। अभिलिखित अर्थात लिखा हुआ या खोदा हुआ, नियमित रूप से लिखकर सुरक्षित रखा हुआ या अभिलेख के रूप में लाया हुआ। भाष्यकार अर्थात मूल ग्रंथ की व्याख्या करने वाला, भाष्य लिखने वाला। सामंजस्य यानी संगति, अनुकूलता, विषमता ना होना या मेल होना। शाश्वत यानी नित्य, निरंतर, सतत या स्थायी। निरंतरता यानी लगातार, बराबर या सर्वदा। विलक्षणता अर्थात अलौकिक, असाधारण, भिन्न चिन्हों वाला, जिसमें कोई विशेष लक्षण न हो, वह अवस्था जिसका कोई कारण न हो। सार्थक अर्थात अर्थपूर्ण, उपयोगी, लाभदायक या महत्वपूर्ण।
अनिष्टकर अर्थात हानिकारक। पुरागाथा अर्थात प्राचीन प्रशंसा गीत या कथाएँ। सीमांत यानी सीमावर्ती स्थान। मानकीकरण यानी किसी वस्तु के उत्पादन, निर्माण आदि का ऐसा रूप स्थिर करना जिससे उसकी अच्छाई या शुद्धता आदि के संबंध में संदेह की जगह न रह जाए। अवयव यानी शरीर या शरीर का कोई भाग, हाथ, पांव आदि। अंग। अवसाद यानी सुस्ती, शिथिलता, उदासी। उद्घाटित यानी खोला, उघाड़ा हुआ। नवागंतुक यानी नया अतिथि, अजनबी। पृष्ठ संख्या 124। कबीले यानी कुल, वंश, जंगली आदमियों का व्यक्ति विशेष को नेता या सरदार मानने वाला समूह। मैक्स मूलर जर्मनी में जन्मे प्राच्य विधा विशेषज्ञ जिसने प्राचीन भारतीय धर्म ग्रंथों के अनुवाद और संपादन का कार्य किया। हर्षोन्माद यानी हर्ष में सुध बुध खो देना। भौतिकवाद यानी मटेरियलिज्म यानी पंचभूत निर्मित यह संसार ही सत्य है, यह सिद्धांत प्रतिपादित करने वाला मत। अवेस्ता फारसी भाषा में इसका अर्थ प्रार्थना है। अवेस्ता जरथुष्ट्र धर्म की प्राथमिक रचना है। ब्राह्मी वह प्राचीन लिपि जिससे देवनागरी और अन्य आधुनिक भारतीय लिपियों की उत्पत्ति हुई। खरोष्टी या खरोष्ठी एक प्राचीन लिपि जो फारसी की तरह दाएं से बाएं लिखी जाती थी और मौर्यकाल में पश्चिमोत्तर भारत में चलती थी। पर्सिपोलिस यानी प्राचीन काल के शक्तिशाली पारसिक साम्राज्य की राजधानी जो आधुनिक ईरान में स्थित है। एच जी वेल्स विज्ञान कथा उपन्यासों के प्रसिद्ध अंग्रेज लेखक। इन्हें ऐसे उपन्यासों का पिता भी कहा जाता है। ऑक्सस यानी अक्षु नदी। अमुदरिया के नाम से भी प्रसिद्ध यह नदी दक्षिण पश्चिम एशिया की सबसे लंबी नदी है। यह नदी अफगानिस्तान, तजाकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान व उज्बेकिस्तान जैसे देशों में बहती है।
यूइचियों। यूची मध्य एशिया के हरित मैदानों के खानाबदोश लोग थे जो चीन के पड़ोस में रहते थे। भारत में शासन करने वाले कुषाण यूइचियों के ही एक कुल से संबंधित थे। जरथुष्ट्र धर्म, इसे पारसी धर्म के नाम से भी जाना जाता है। ईरान में उद्भूत इस धर्म के पैगंबर जरथुष्ट्र थे। गोबी रेगिस्तान, एशिया का सबसे बड़ा रेगिस्तान जो चीन और मंगोलिया में फैला हुआ है। जावा और बाली। जावा और बाली इंडोनेशिया के द्वीप हैं। जावा में प्राचीन काल में हिंदू राज्य था। बाली भी हिंदू संस्कृति का केंद्र था। अंगकोर और बोरोबुदुर। कंपूचिया में अंकोर वाट का हिंदू मंदिर और बोरोबुदुर में विश्व का सबसे बड़ा बौद्ध मंदिर है। ये दक्षिण पूर्व एशिया पर भारतीय संस्कृति के प्रभाव का सुंदर उदाहरण है। मलय प्रायद्वीप या मलाया, बर्मा के दक्षिण में स्थित एक प्रायद्वीप। चंपा, आधुनिक वियतनाम की सीमा पट्टी सहित दक्षिणी वियतनाम में प्राचीन काल में चंपा राज्य था। चंपा का राजा शैव था और वहां की राजकीय भाषा संस्कृत थी। पृष्ठ संख्या 125। श्री विजय यानी श्री विजय राज्य दक्षिण पूर्व एशिया का प्राचीन काल का महत्वपूर्ण राज्य था। इसमें मलय प्रायद्वीप, जावा और सुमात्रा भी शामिल थे। निरभ्र यानी जिसमें बादल न हो, मेघ रहित। आसव यानी मद्य, रस, पुष्प रस, फलादि के खमीर से तैयार किया हुआ अर्क। भस्म यानी चिता की राख, दवा के काम के लिए फूंकी हुई धातु आदि। हार्वे, विलियम हार्वे ब्रिटिश चिकित्सा शास्त्री और शरीर क्रिया वैज्ञानिक थे। उनकी रुधिर परिसंचरण की खोज ने चिकित्सा शास्त्र को नया आयाम दिया। भेषज यानी दवा, उपचार, आरोग्य लाभ कराने वाला। खगोल शास्त्र, आकाशीय नक्षत्रों, ग्रहों आदि का वर्णन करने वाला विज्ञान। राष्ट्रकूट यानी क्षत्रिय राजवंश या राठौर।
गॉथिक कला, यूरोप। स्थापत्य कला की एक शैली जिसका उद्गम बारहवीं सदी के मध्य फ्रांस में हुआ और सोलहवीं सदी के मध्य तक पश्चिमी यूरोप में विद्यमान थी। अधिराज यानी सम्राट। कुस्तुनतुनिया मध्यकाल में तुर्की साम्राज्य की राजधानी। रोम्या रोला प्रसिद्ध फ्रांसीसी लेखक और नाटककार, महात्मा गांधी के जीवनी लेखक। सर्वग्रासी यानी सब खा जाने वाला, खग्रास ग्रहण। सर्वव्यापी यानी सर्वव्यापक या सभी जगह व्याप्त या मौजूद। ऊर्जा, बल या कार्य करने की क्षमता या उत्साह। आह्वान यानी पुकारना, बुलाना, ललकारना। अल्पसंख्यक यानी कम जनसंख्या वाला समुदाय। अभिशाप यानी शाप, किसी का बुरा मनाना। मिथ्या, लांछन, मिथ्या आरोप, बुराई। निष्क्रिय, कोई काम धाम न करने वाला, जो कुछ भी ना करे धरे, जिसमें या जिससे कार्य या व्यापार ना हो या क्रिया रहित। निवृत्ति मार्गी, मोक्ष या मुक्ति के मार्ग पर चलने वाला। विरासत, उत्तराधिकार में मिलने वाला माल। सविनय अवज्ञा आंदोलन, अन्यायपूर्ण सरकारी कानून की नम्रतापूर्वक अवमानना के लिए आंदोलन। संरक्षण यानी रक्षा करने की क्रिया। हिफाजत। मित्र शक्तियाँ द्वितीय विश्व युद्ध में धुरी राष्ट्रों के विरुद्ध लड़ने वाले देशों का समूह। ब्रिटेन, फ्रांस, सोवियत संघ और संयुक्त राज्य अमेरिका इस समूह के बड़े देश थे। कायाकल्प, शरीर का नया या जवान हो जाना, चोला बदल जाना। लंगरगाह, लंगर करने या जहाजों के ठहरने का स्थान। कुंठित यानी कुंद या भोथरा किया हुआ, निराश।
यहाँ शब्दार्थ एवं टिप्पणी समाप्त हुए। अभी आप सुन रहे थे कक्षा 8 की हिंदी की पाठ्यपुस्तक Bharat ki Khoj. वाचन स्वर अजीत होरो, निर्माण सहयोग सौम्या मलिक, ध्वन्यांकन विकास सांगवान, निर्माण वंदना अरिमर्दन तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T, Nai Delhi, Bharat.